एवरीवन, आप सभी का स्वागत है magnet brains Hindi medium में। मेरा नाम वेदांत है और मैं हूं आप सभी का English educator. So my dear students, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं चलिए देखते हैं। Class 11th English Bihar board, read think and enjoy, spring chapter number 9, multiple choice questions. Question number 1 है, who wears fresh leaves of red and green colour? कौन है जो लाल और हरे रंग के कलर की पत्तियों को ओढ़ा हुआ है? ट्री, पोएट, नेचर या कोई भी नहीं? इसका सही आंसर है ट्री। ट्री पहनकर बैठा है। क्वेश्चन नंबर 2 है, who make soft murmuring sounds through the trees? अब ट्री से कौन सा साउंड निकाल रहा है? मर्मरिंग साउंड, एकदम भिन्न भिन्न सा साउंड आता है ना, महीन सा, एक हवा चलती है तो ऐसा होता है। तो क्या होगा? एयर है, फ्लावर है, लीव्स है, क्या होगा इसका आंसर? इसका सही आंसर है एयर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 3 है, who gave different colours to the flower? अब फ्लावर को कौन अलग अलग कलर देता है? नेचर, पोएट, ट्रीज, लीव्स, कौन देता है? इसका सही आंसर है नेचर। क्वेश्चन नंबर 4 है, who is personified in this poem? इस पोम में कौन पर्सोनिफाइड? नेचर, पोएट, ट्रीज या रोज? इसका सही आंसर क्या है? नेचर। अब पर्सोनिफाई का मतलब क्या होता है? किसी को ह्यूमनली फिगर देना है ना, ह्यूमन बना देना, तो यहां पर नेचर आंसर है। क्वेश्चन नंबर 5 है, विच फ्लावर इज ब्यूटीफुल? कौन सा फ्लावर खूबसूरत है? रोज, लिली, सनफ्लावर या कोई भी नहीं, नन ऑफ द अबव। इसका सही आंसर है रोज ना, रोज लाल कलर का तो बहुत अच्छा लगता है। क्वेश्चन नंबर 6 है, this extract is from the first canto in title. अच्छा, ये कहां से लिया गया है? Spring से, विंटर से, समर से या कहीं से भी नहीं? ये लिया गया है Spring है ना, Spring है। कैंटो का नाम क्या है? इंटाइटल लिया है Spring. पहला कैंटो का पार्ट जो आप पढ़ रहे हो ये पोम Spring से है, तो Spring नाम दिया गया, उसके कुछ पार्ट्स हैं पोम के, तो Spring में है, विंटर में, अलग अलग तरीके से डिवाइड किया गया है। तो ये जो एक्सट्रैक्ट है ये पहले कैंटो से, जिसका नाम क्या है? Spring है। सेवेंथ है, the poem shows the flora and fauna. भाई कहाँ का फ्लोरा फोना बता रहे हैं? बिहार का, भोपाल का, हरियाणा का, दिल्ली का। ये बहुत अच्छी पोम है और ये स्वाभाविक है, ये बिहार के लिए लिखी गई है, तो आप लोग जहां रहते हैं वहीं का फ्लोरा और फोना है ना, जानवर और प्लांट्स वगैरह की बात हो रही है। अब यहां पर दिया है क्वेश्चन नंबर 8, who were jealous of each other? कौन जल रहे थे एक दूसरे को देख के? लीव्स, फ्लावर, ट्री या नो वन? कौन? यहां पर आंसर है फ्लावर्स। अब जैसे जलना, जल फ्लावर थोड़े जल सकते हैं, वो तो एक है, जीवित हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये सभी गुण आदमी में होते हैं, तो फ्लावर्स को भी पर्सोनिफाई किया गया है यहाँ पर, अगर आप अच्छे तरीके से देखो तो। तो इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं, which flower is the queen of flowers? कौन सा फ्लावर है जो क्वीन है फ्लावर्स का? अब रोज है, ब्रार है, एगलेंटाइन है या नो वन है ना, कोई भी नहीं है। आपको पता है जब हमने पोम पढ़ी थी तो वहां पर साफ साफ दिया हुआ था कि जो एक ऐसा फ्लावर जो बहुत खूबसूरत है, पोएट के सेंसेस को अपील करता है, वो है रोज या ब्रार या एग्लेंटाइन या कोई भी नहीं। आप गैस करिए, इसका सही आंसर होगा रोज, है ना, गुलाब का फूल।
क्वेश्चन नंबर टेन है, who can not copy the fragrance of flower. कौन है जो खुशबू को, फ्लावर की जो खुशबू है उसको कॉपी नहीं कर सकता? आर्टिस्ट, पोएट, ट्रीज या नेचर। अब स्वाभाविक है नेचर ने तो पूरी प्रकृति बनाई, खुद प्रकृति है वो, खुद ही से तो सब कुछ इवॉल्व हुआ है, सब कुछ पार्ट्स उसी से बने हैं, ट्रीज भी प्रकृति में आता, हम सभी आते हैं, है ना। अब यहाँ पर पोएट तो लिखता होगा ना, पोएट बनाता थोड़ी है, तो यहाँ पर कौन कॉपी कर सकता है? वो है कौन? आर्टिस्ट। लेकिन आर्टिस्ट में सीमा नहीं है कि वो खुशबू को भी कॉपी कर सके, है ना, ये तो प्रकृति ही देती है। इसी के साथ हमारा ये सेशन ओवर हो जाता है। यहाँ पर सारे टॉप कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं। हम आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन देते हैं, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हम आपको यहाँ पर अगर आप चाहते हो बुक्स और ई बुक्स पढ़ना तो हम यहाँ पर आपको लिंक दिए हुए हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां पर जाके आप देख सकते हो, ठीक है। और इसी के साथ आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।